अबे ना एको दिन तो बैठे तेजस्वी जी का इसका क्या औकात है जो तेजस्वी जी को ये अथी करता है। आप लोग तो बेहायागन के स्टूडेंट हैं, लोग इतने खराब थे लालू जी, तो कौन 2015 में अस्मित जी गया था पैर पकड़ने के लिए? क्या पता कौन घुट्टी पिलाया है इसको nitish kumar, और कौन अथी दिया है इसको, कहाँ क्या है जो सब माने मोकामा का नाम हंसा के नीरज कुमार रख दिया। जनता हर समय इन लोग को तीसरा स्थान दे रहा है, तब वो इन लोग तो थेथराई ना करता है। तो किस बिल में छुपा हुआ था, बिल से निकलकर भौंकना चालू किया है। क्या बिहार में कभी लालू जी के राज में देखे थे कि ग्रेजुएट करके आज चाय बेच रही है? आप ही
बिहार के नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav ने एक बार फिर से ट्वीट के जरिए जनता दल यूनाइटेड पे जोरदार निशाना साधा है। जिस तरह से जनता दरबार में मुख्यमंत्री nitish kumar ने बिहार को विशेष राज्य के दर्जे पर कुछ भी कहने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि ये सब चर्चा मत कीजिए, जो भी बिहार के हित के लिए होगा, बेहतर के लिए होगा, एक मुख्यमंत्री के तौर पे मैं करूंगा। अब देखिए, जिस तरह से ये बातें निकलकर सामने आई, tejaswi yadav ने निशाना साधा। उन्होंने कहा कि सत्रह वर्ष की इस नीतीश सरकार ने क्या किया है। नीति आयोग की रिपोर्ट सब क्लियर करती है कि आखिर बिहार में क्या हुआ है, लेकिन जेडीयू के नेता अब आगे आकर बयान दे रहे हैं। हम बात करेंगे, हमारे साथ राजद के प्रवक्ता बंटू सिंह इस वक्त हमारे साथ जुड़ेंगे। बंटू जी, सत्रह वर्ष की सरकार रही nitish kumar की, कई काम किए उन्होंने। जेडीयू के नेता अब आगे आके कह रहे हैं, उन्होंने कहा कि सत्रह साल में भ्रष्-, भ्रष्टाचार खत्म हो गया। उन लोगों को तो बाईस महीना मिला था ना, आप लोगों को हरि कीर्तन कर रहे थे क्या बाईस महीना?
क्या बोलता है सब? वो जदयू के प्रवक्ता अभी जिसको आ, क्या सचेतक बनाया है, इसी के लिए अभी मैंने कहते हैं ना उसको कि रोटी फेंकना, रोटी फेंकने के बाद वो किस बिल में छुपा हुआ था, बिल से निकलकर भौंकना चालू किया है। अब हम उसको जवाब देते हैं। जवाब ये है कि वो किसकी क्याची पर वो बात करना चाहता है, वो किसका पर वो क्याची पर चैलेंज देना चाहता है तेजस्वी जी से। जहां तक तेजस्वी जी की बात है, ये बता दीजिए कि अभी उन्हीं के सांसद इंजीनियर से रंगदारी मांग रहे हैं, आए? उन्हीं के विधायक अपने ही सांसद पर इल्जाम लगाते हैं कि वो ट्रैक्टर से जो है सो कि दारू ढोलवाते हैं, आए? माने कि हम लोग क्या कहें, उन्हीं के विधायक और उन्हीं के सांसद कहते हैं। अब जहां तक नीरज कुमार की बात है, तो नीरज कुमार के बारे में हम क्या बोले रे भाई, उसके बारे में तो सब लोग जानते हैं कि वो क्या है, उसको जनता ही सब कुछ जानता है लोग भाई, कि जनता उनके बारे में क्या बोलता है नीरज कुमार के बारे में। और जहां तक भ्रष्टाचार की बात करते हैं, अरे अति के अंत हो गया। क्या बिहार में कभी लालू जी के राज में देखे थे कि ग्रेजुएट करके आज चाय बेच रही है। आप ही लोग मीडिया वाले वायरल किए हुए हैं, चाय बेच रही हो किसके सरकार में? वो nitish kumar के सरकार में। समझ में नहीं आ रहा है, जनता आपको बोचहा चुनाव में अड़तीस हजार वोटों से हराई। समझ में नहीं आ रहा है कि विधान परिषद के चुनाव में आपको क्या से क्या मुंह के खाने पड़ी, वो तो समझ में आएगा नहीं आपको। आप लोग तो बेहायागण के स्टूडेंट हैं, हैं? बताइए, जनता हर समय इन लोग को तीसरा स्थान दे रहा है, तब वो इन लोग तो थेथराई ना करता है। तो थेथराई का जवाब क्या है? थेथराई का जवाब यही लोग ना थेथराई करता है, तब ना हम बोलते हैं। तो कहता है कि भाई बोलते हैं बंटू सिंह, अरे बोले नहीं, ये लोग काका बोलते रहता है, हैं? कहता है तेजस्वी जी के विधानसभा फुलवरिया के बात करता है। अपना हम मोकामा घर है ना जी नीरज कुमार का, बतावे ना कि वो अपना वार्ड में क्या काम किया है। आज मोकामा में पानी का हाहाकार है, हॉस्पिटलों का जो है सो कि हॉस्पिटल की व्यवस्था कितना गिरी हुई है, उस पर ही कभी नहीं बोलेगा। तो तेजस्वी जी, आप कोई दूसरा सवाल पूछेगा तो कहेगा नहीं नहीं इसका जवाब हम नहीं देंगे। लालू जी या तेजस्वी जी, का पता कौन घुट्टी पिलाया है इसको nitish kumar, और कौन अथी दिया है इसको, कहाँ क्या है, जो सब माने मोकामा का नाम हंसा के नीरज कुमार रख दिया।
लेकिन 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 आप लोग के तरफ से, आपके पार्टी के तरफ से एक ट्वीट आया था बंटू जी, उसमें चेले चपाट कहा जा रहा था कि अपने छोटे नेताओं से, चेले चपाटों से बयान दिलवाएंगे बीजेपी पर nitish kumar.
हम्म।
चेले चपाट शब्द प्रयोग करना ये कहाँ तक उचित है आपको लगता है? नीरज कुमार ने तो यही ना कहा कि इस तरह से अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित ना करे राष्ट्रीय जनता दल।
ये कहाँ से अच्छा लगता है कि जाके अपने बाप से पूछ के आओ? ये कहाँ से अच्छा लगता है कि जाके अपने माँ से पूछ के आओ? हैं? चेला चपाटी लिख दिया तो क्या हो गया? हैं? ये ये सब शब्द कहाँ से लाया है? अरे नीरज कुमार के कुछ समझ में आता है? आप लोग पत्रकार हैं तो जरा उससे पूछते ना कि जो इनके गुरु हैं nitish kumar, वो कैसा कैसा शब्द का प्रयोग करते हैं जनता के प्रति, हैं? कहते हैं डीएम सब पर केस करो, कैसा मुंह बोलते हैं। और जहां तक तेजस्वी जी की बात करते हैं, माने कि कह रहे हैं कि आके हमसे फरियाई नीति आयोग कर, उन्हीं के तो राष्ट्रीय अध्यक्ष बोले कि नीति आयोग के रिपोर्ट के हम नहीं मारते, कागज के टुकड़ा फाड़ के फेंक देना का काम है। विधानसभा में तेजस्वी जी क्वेश्चन करते हैं, जवाब सरकार से पूछते हैं, तो क्या हाल हो जाता है nitish kumar जी का। आप तो देखे हैं कि कितना चिड़चिड़ा, विधानसभा अध्यक्ष को कैसे बेइज्जत करने का काम किया, किस आधार पर किया था, विधानसभा अध्यक्ष ने क्या बोला था। फालतू का बात इसको तो बोलने आता है। अरे हम चैलेंज करते हैं इसको, आवे ना एको दिन तो बैठे तेजस्वी जी का इसका क्या औकात है जो तेजस्वी जी को ये अथी करता है।
बाईस महीना मिला तो था आप लोग को भी, बाईस महीना में क्या किया आप लोगों ने, पूछ रहे जेडीयू के नेता।
अच्छा ये बताइए ना कि 22 महीना में का किए तो जनता ऐसे ही फर्स्ट एक नंबर का पार्टी बनाए हुए है, इतनो दिमाग नहीं है। आ कौन गया था ला, हम लोग इतने खराब थे लालू जी, तो कौन 2015 में स्मित जी गया था पैर पकड़ने के लिए? इसका हमको खाली जवाब दे दे भाई, कौन गया था? हैं? उप मुख्यमंत्री बने थे ना तेजस्वी जी, हैं? तेज प्रताप जी स्वास्थ्य मंत्री, क्या स्थिति था, कहाँ क्या निकल कर आया? और आपके राज में तो खाली घोटाला पर घोटाला हो रहा है। कितना हम जवाब इसको देते रहे भौं भौं सिंह को, इसको तो जनते नाम रख ले है, तो क्या बोले इसके अथी पर हम।
चलिए देखिए, जनता दल यूनाइटेड के नेता ने जो बयान दिया था उस जवाब का जो है पलटवार किया है राजद के प्रवक्ता बंटू सिंह ने। आप First Bihar Jharkhand के साथ बने रहे।
इस कोविड पेंडेमिक में सब ये शहर छोड़कर अपने शहर अपने घर चले गए। हम लोगों का अपना शहर तो है, लेकिन वहाँ अपना घर नहीं। अगर सिचुएशन और ख़राब होता चला गया तो हम जाएँगे कहाँ?
अरे ये प्रॉब्लम तो हर शहर में है, लेकिन हाँ, अपने शहर में भी अपना घर तो होना ही चाहिए।
होना चाहिए तो कहाँ है अपना घर?
ये है ना ई होम्स पैनोरमा, पूर्णिया में अपने शहर में अपना घर।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.